हेलो एवरीवन, मैं sachin vishwakarma. आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए फॉर्म मैनेजमेंट के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेकर आया हूं, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप लोग इसे ध्यान से पढ़िएगा और अगर आप इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर इसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा और आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि बढ़ते जोखिम के सिद्धांत में नॉन इक्विटी पूंजी का उपयोग होगा। बढ़ते जोखिम के सिद्धांत में नॉन इक्विटी पूंजी का उपयोग होगा। ऑप्शन ए है बढ़ती हुई दर पर, ऑप्शन बी है घटती हुई दर पर, ऑप्शन सी है स्थिर दर पर और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बढ़ते हुए जोखिम के सिद्धांत में नॉन इक्विटी पूंजी का उपयोग होता है बढ़ती हुई दर पर। ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निवेश की वर्दीनेस की पहचान के लिए सर्वोत्तम माप है। ऑप्शन ए है अदायगी समय यानी पे बैक पीरियड, ऑप्शन बी है लाभ अनुपात लागत अनुपात और अगला है शुद्ध वर्तमान मूल्य यानी नेट प्रेजेंट वैल्यू और ऑप्शन डी है इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न यानी आई I R R R. तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा निवेश की वर्दीनेस की पहचान के लिए सर्वोत्तम माप, वो हो जाएगा internal rate of return, option D इसका करेक्ट होगा। तो आज जो है तबीयत थोड़ी सही नहीं है तो आवाज़ थोड़ी भारी आ रही होगी, तो आप लोग मैनेज करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। अगला क्वेश्चन है, प्रतिस्थापन के सिद्धांत प्रिंसिपल्स ऑफ सब्स्टिट्यूशन का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए है उत्पाद न्यूनता में, ऑप्शन बी है उद्यमों के चुनाव के लिए और ऑप्शन सी है प्रैक्टिस के चुनाव हेतु और ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो प्रतिस्थापन के सिद्धांत यानी प्रिंसिपल्स ऑफ सब्स्टिट्यूशन का प्रयोग किया जाता है उत्पाद के उत्पाद न्यूनता में, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम लागत का सिद्धांत लीस्ट कॉस्ट प्रिंसिपल संबंधित है। ऑप्शन ए है क्या उत्पादन लेना है से, ऑप्शन बी है कितना उत्पादन लेना है, ऑप्शन सी है कैसे उत्पादन लेना है और ऑप्शन डी है कब उत्पादन लेना है। तो न्यूनतम लागत का सिद्धांत संबंधित होता है कैसे उत्पादन लेना है। अगला क्वेश्चन है, अपेक्षाकृत कृषि उत्पादों की मांग होती है। अपेक्षाकृत कृषि उत्पादों की मांग होती है कम लोचदार, अधिक लोचदार, अधिक बेलोचदार या कम बेलोचदार। तो जो कृषि उत्पाद होते हैं उनकी मांग होती है अधिक बेलोचदार, मोर इन इलास्टिक। अगला क्वेश्चन है, जब उत्पाद, जब कुल उत्पाद यानी टीपी टोटल प्रोडक्ट या टोटल प्रोड्यूस स्थिर हो तो सीमांत उत्पाद यानी मार्जिनल प्रोडक्ट होगा शून्य, ऋणात्मक, धनात्मक या फिर स्थिर। तो जब टीपी स्थिर होता है तो एमपी जो है शून्य होता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, जब औसत उत्पाद, जब औसत उत्पाद एपी सीमांत उत्पाद एमपी से कम हो तो औसत उत्पाद होगा, यानी जब एपी एमपी से कम हो तब औसत उत्पाद होगा। ऑप्शन ए है स्थिर रहेगा, ऑप्शन बी है अधिकतम होगा, ऑप्शन सी है बढ़ते हुए क्रम में होगा, ऑप्शन डी है घटते हुए क्रम में होगा। तो जब औसत उत्पाद एपी एमपी से कम होगा तो औसत उत्पाद एपी जो है ये बढ़ते हुए क्रम में होगा।
अगला क्वेश्चन है, यूनी यूनिटरी लोचदार के साथ एक उत्पादन फलन प्रोडक्शन फंक्शन संकेत देता है। ऑप्शन ए है बढ़ते हुए प्रतिफल का, ऑप्शन बी है घटते हुए प्रतिफल का, ऑप्शन सी है कुछ भी नहीं और ऑप्शन डी है स्थिर प्रतिफल का। तो यूनिटरी लोचदार के साथ एक उत्पादन फलन संकेत देता है स्थिर प्रतिफल का, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्पादन फलन के उत्पादन फलन के विवेक संगत क्षेत्र यानी रेशनल रीजन में इंडिकेटर की पसंद होती है। कारक कारक कीमत अनुपात या कारक उत्पाद कीमतें या उत्पाद उत्पाद कीमत अनुपात या फिर कारक उत्पाद मात्रा। तो उत्पादन फलन के रेशनल जोन में इंडिकेटर की पसंद होती है कारक उत्पाद कीमतें, फैक्टर प्रोडक्ट प्राइजेस। अगला क्वेश्चन है, कुल उत्पादन टीपी एवं कुल लागत टीसी के बीच संबंध होता है, यानी टोटल प्रोडक्शन और टोटल कॉस्ट के बीच संबंध होता है। सीधा आनुपातिक कोई नहीं, यूनिवर्सली संबंधित होता है या इनमें से कोई नहीं। तो टीपी और टीसी के बीच यूनिवर्सली संबंध होता है, ये एक दूसरे के इन्वर्स होते हैं यानी उल्टे होते हैं। टीपी बढ़ेगा तो टीसी घटेगा, टीसी घटेगा तो मतलब टी टीसी बढ़ेगा तो टीपी घटेगा। अगला क्वेश्चन है, जब सीमांत लागत एमसी न्यूनतम होती है तो सीमांत उत्पाद होगा घटता हुआ, अधिकतम, बढ़ता हुआ या फिर न्यूनतम। तो जब एमसी जो है न्यूनतम होता है तब एमपी का मान होता है अधिकतम, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, विवेक विवेक संगत क्षेत्र रेशनल जोन में होता है। ऑप्शन ए है सीमांत लागत बराबर औसत लागत, ऑप्शन बी है सीमांत लागत बराबर औसत लागत, सॉरी सीमांत लागत अधिक है औसत लागत से, ऑप्शन सी है सीमांत लागत यानी एमसी कम है औसत लागत से, और ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो विवेक संगत क्षेत्र यानी रेशनल जोन में होता है सीमांत लागत अधिक होता है औसत लागत से, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा, सीमांत लागत एमसी अधिक होता है औसत लागत से। अगला क्वेश्चन है, यदि P X one into X one अधिक है more than P X two into X two तो क्या होगा? एक्स वन का प्रतिस्थापन एक्स टू के द्वारा करना चाहिए, एक्स टू का प्रतिस्थापन एक्स वन के द्वारा करना चाहिए, या समान उपयोग करनी चाहिए, या डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा एक्स वन का प्रतिस्थापन एक्स टू के द्वारा करना चाहिए। यहाँ पर ये P X one into X X one अधिक है P X two into X two से, तो यहाँ पर जब एक्स टू को एक्स वन की जगह और एक्स वन को एक्स टू की जगह रख देंगे तब ये दोनों बराबर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, रिज रेखाओं पर रिज रेखाओं पर आगत का सीमांत भौतिक उत्पाद एमपीपी होगा, स्थिर, धनात्मक, ऋणात्मक या फिर शून्य। तो रिज रेखाओं पर आगत सीमांत भौतिक सिद्धांत यानी मार्जिनल फिजिकल प्रोडक्ट होगा, ये होता है शून्य। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि दो उत्पादों के बीच सीमांत प्रतिस्थापन की दर मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन ऋणात्मक है तब दोनों कहलाएंगे प्रतिस्थापित होते हुए, पूरक होते हुए, संपूरक होते हुए या कोई संबंध नहीं। तब ये दोनों कहलाएंगे प्रतिस्थापित होते हुए। जब दो उत्पादों के बीच सीमांत प्रतिस्थापन की दर मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन ऋणात्मक हो तो ये दोनों कहलाएंगे प्रतिस्थापित होते हुए। अगला क्वेश्चन है, उपलब्ध संसाधनों के स्तर पर अनुकूलतम उत्पाद संयोग ऑप्टिमम प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन होगा, जिसका समीकरण है ऑप्शन ए है delta Y one upon delta Y two is equal to P Y one upon P Y two. तो उपलब्ध संसाधनों के स्तर पर अनुकूलतम सिद्धांत संयोग यानी ऑप्टिमम प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन होगा, तो इसका समीकरण हो जाएगा Y two upon delta Y two upon delta Y one is equal to P Y one upon P Y two, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिस्थापन की ह्रास दर यानी डिमिनिशिंग रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन की स्थिति में वक्र होगा उत्पत्ति के उत्तल, सीधी रेखा के समान या उत्पत्ति के अवतल या लंब रूप या अनुप्रस्थ। तो प्रतिस्थापन की दर यानी डिमिनिशिंग रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन की स्थिति में वक्र होता है उत्पत्ति के उत्तल, कॉन्वेक्स ऑफ ओरिजिन। अगला क्वेश्चन है, उद्यमों के इष्टतम चयन या उद्यमों के संयोग के आधार पर बनाए जाते हैं न्यूनतम लागत सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन, अवसर लागत का सिद्धांत या फिर लागत का सिद्धांत। तो उद्यमों की इष्टतम चयन या उद्यमों के संयोग के आधार पर बनाए जाते हैं अवसर लागत का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है, दीर्घकालीन प्लानिंग में उपलब्धता, आगत निर्गत गुणांक एवं निश्चितता के साथ कीमतें मालूम हो तब पूर्वानुमान होता है। लीनियरिटी, योगशीलता, फाइनाइटनेस या फिर सिंगल वैल्यू एक्सेप्ट एक्सेप्टेशन। तो जब दीर्घकालीन प्लानिंग में उपलब्धता, आगत मतलब इनपुट और निर्गत मतलब आउटपुट, गुणांक एवं निश्चितता के साथ कीमतें मालूम हो तब इसका पूर्वानुमान होता है single value acceptation. Option D इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नियंत्रित बाजार सुनिश्चित करता है। तो नियंत्रित बाजार सुनिश्चित करता है उचित मूल्य, फेयर फिर प्राइस, उचित मूल्य ये सुनिश्चित करता है। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी अदर क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।